पिछले साल से शुरू हुई रूस यूक्रेन की जंग नए साल में भी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है लेकिन लगता अब ये है कि पुतिन के कमांडर ने एक नए कसम खाई है पुतिन के वफादार और चेचन कमांडर रमजान कादीरफ ने परमाणों युद्टी धंकी देकर अब पूरी दुनिया की चिंता बढ़ा दी है पिछले ग्यारा महीरों से चल रही इस जंग में कादीरफ के रढ़ाके रूस की सेना के साथ मिलका युक्रेन पर कहर बन का टूट रहे हैं अगर आप अपने बच्चों को पैसे का पार्ट नहीं सिखाएंगे तो पैसा कमाने के बाद में हो सकता है वो आपको ही बेच दें सावधान फ्रीडम आपको डाउनलोड करें बच्चों को पैसे का पार्ट कैसे पढ़ाना है सीखिए लेकिन इस बीच कादीरफ के एक बयान से पूरी दुनिया हिल गई क्योंकि पुतिन केस बादान ने एक बार फेर पार्मानू हमला करने की दंगी देदी अपने इस बयान के जरी रमजान कादीरफ ने ये भी साफ कर दिया कि अगर जंग में रूस हारने की कगार पर पहुँचा तो पुतिन परमानू बम का बटन दवाने में देन नहीं करेंगे मतलब ये कि यूकरेन युद कभी भी परमानू युद में बदल सकता है और अगर ऐसा हुआ तो इसका खामयाजा पूरी दुनिया को भुगतना पड़ेगा लेकिन ये पहली बार नहीं है जब कादीरफ ने परमानू हमले की धंकी दी है इससे पहले उन्होंने जंग खत्म करने के लिए यूकरेन पर एक्टम बम गिराने की सला दी थी और पुतिन से एक छोटा परमानू बम यूकरेन की किसी भी शहर पर दागने की अपील की थी ताकि जैलेंसकी को एक तगड़ा जटका लगे और वो रूस के सामने घुटने टेक दे हाला कि कादीरफ के आका पुतिन ने उनकी बात नहीं मानी उस वक्त ये भी दावा किया गया था कि पुतिन के बात नहीं मानने से कादीरफ खासे नाराज हुए थे और उन्होंने ये तक कह दिया था कि रूस की सेना ऐसे लड़ रही है मानो वो जंग जीतना ही नहीं चाहती कादीरफ का मानना है कि जंग जीतने के लिए ऐसा हमला होना चाहिए जैसा दुनिया ने देखा भी ना हो और इसके लिए कादीरफ ने रूसी सेना का पूरी तागस से हमला करने की नसियत दे दी और इसके साथ ही उन्होंने पुतिन से अपने लड़ाकों को युद्ध में खुली जूट देनी की भी अपील की ताकि महीनों से चल रही जंग को जल खत्म किया जा सके मतलब ये कि कादीरफ पुतिन के लिए हर हाल में यूकरेन जंग जीतना चाते हैं और इसके लिए वो सब कुछ कुरवान करने के लिए तयार है यही वज़ा है कि उन्होंने कुछ महीने पहले तीन नावाली बेटों को भी जंग में उतार दिया था जिनका यूकरेन की सेना से लड़नी का एक वीडियो खुद कादीरफ ने जारी किया था जिसमें उनके तीनों बेटे चंग के मैदान में खतरनाक हतियार से लड़ते हुए नजर आये थे इसके बाद उनके बेटों के कई वीडियो सामने आये जिनमें वे बेरहम लड़ाकों की तरह यूकरेन के सैनिकों पर हमला करते दिखाई दिये थे पश्चिमी मीडिया का दावा है कि कादीरव जंग लंबी खीशने से परिशान हो चुके है और इसलिए वो बार-बार परमाड युद की धंकी दे कर पुतिन को उकसाने में लगे है ताकि यूकरेन पर एक्टम बम गिरा कर जंग खत्म की जा सके अब लगता ये है कि इस युद में सहयोगी भी सीधे डिरेक्ट लडाई के मूड में नजर आने लगे है बिल्कुर रूस युकरेन जंग के बीच एक बड़ा दावा सामने आया है बताये जा रहा है कि अमेरिका के जेनरल्स ने युकरेन पोलाण सीमा में एक सीक्रेट जगह पर खूफिया मीटिंग की है बताया ये भी गया कि इस खुफिया मीटिंग में अमेरिकी सेना के प्रमोग जनरल मार्क और यूकरीनी सेना चीप जनरल वालेरी जालुजनी की मुलाकात हुई है गुप्त जगहा पर हुई इस मीटिंग में सोलेदार पर रूस का कबज़ और निपरो में रूस के घात तक मिसाइल हमलों पर काफी विस्तार से बाच्चित हुई है क्या अगले 72 घंटे में रूस कुछ ऐसा करने वाला है जिसके खबर से योक्रेन, अमेरिका और नैटो के होश उड़ गए है क्या पश्चिम देशों के खुफिया एजेंसियों के दावेग फेल हो रहे हैं जिस पे दावा किया गया था कि रूस के पास हथियारों की बहारी कमी हो गई है क्या राश्रुपती पत्यन रूस के स्पेशल ऑपरेशन से मार्च दो हजार थेज तक पूरे योक्रेन पर कबजा कर लेंगे लगपर 11 महीने से चल रही जंग में क्या अब रूस युद्ध पोत और पंडुप्यों को तबाह करने वाली मेसाईलों से योक्रेन पर खौफनाख हमले कर रहा है आखिर जंग में अब ऐसा क्या हो रहा है कि पोलन की प्रधान मंतरी को कहना पड़ रहा है कि अगर योक्रेन जंग में हारा तो तीसरा विश्युद्ध शुरू हो जाएगा